चलिए वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका। आप सबको दोस्तों रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं। चलिए शुरुआत करते हैं आज का जो है ये सेशन 19 अगस्त है। ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न देखिए, किसने मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन सुगम का लोकार्पण किया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसका जो सही आंसर है दोस्तों, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर है। ओके, ऐड कीजिएगा ओपी चौधरी। ओके, देखते हैं इसके संबंध में। तो यही है, याद रखिएगा दोस्तों कि हाल ही में जो है वाणिज्य कर एवं जो है वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन सुगम का जो है लोकार्पण किया है। और इस एप्लीकेशन में दोस्तों कोई भी व्यक्ति जो है अपनी रजिस्ट्रीकृत है ना दस्तावेज के जो है संपत्ति स्थल पर जाकर स्थल का जो है तीन साइड से फोटो तथा दोस्तों अक्षांश एवं देशांतर भौगोलिक स्थिति को रजिस्ट्री सॉफ्टवेयर में जो है प्रविष्ट कर सकेगा। ओके, इससे यही है कि संपत्ति संबंधी दोस्तों जो धोखाधड़ी होता है उससे ये कर चोरी को रोकने में ये मदद मिलेगी। ठीक, देखिए हाल ही में चर्चित मियावाकी पद्धति, इस पद्धति का जो है उद्गम किस देश से माना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ध्यान दीजिएगा डीपीआरसीजी से। सही आंसर देखते हैं। इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा है? ए सही आंसर है, याद रखना है, ठीक है, जापान। ओके, देखते हैं डिटेल से। तो यही है, याद रखिएगा दोस्तों कि हाल ही में जो है एमसीबी मतलब मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर कलेक्टर कार्यालय परिसर में दोस्तों एक पेड़ माँ के नाम अभियान के तहत दोस्तों वन महोत्सव कार्यक्रम का जो है है ना, इसका जो है आयोजन किया गया वन विभाग की तरफ से। और इसमें दोस्तों श्याम बिहारी जायसवाल ने आपका मियावाकी पद्धति के माध्यम से जो है परिसर में वन महोत्सव का शुभारंभ किया है। ठीक है, चर्चा में इसीलिए है क्योंकि इस पद्धति का जो है उपयोग किया गया है। ओके, और मियावाकी पद्धति में दोस्तों घरों के जो है आसपास खाली पड़े स्थान को दोस्तों छोटे जो है बगानों या जंगलों में जो है बदला जा सकता है, है ना, बैकयार्ड को। और मियावाकी पद्धति के जो प्रेरणा है, याद रखना है, जापानी वनस्पति शास्त्री अकीरा मियावाकी है। ओके, नाम याद रखना है दोस्तों कि जापानी वनस्पति शास्त्री अकीरा मियावाकी। ओके, और इसके माध्यम से दोस्तों जिले के जो है छोटे छोटे स्थानों पर जो है मिनी फॉरेस्ट के रूप में इनको जो है विकसित करना है। ठीक है, इस पद्धति के माध्यम से। ओके, तो ये ऐड कीजिएगा, है ना, इस पद्धति का नाम ऐड कीजिएगा। चलिए देखिए, किस जिले में दिव्यांगजन पार्क का निर्माण किया जाएगा? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखते हैं। और इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, रायपुर। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। तो याद रखिए दोस्तों कि हाल ही में जो है रायपुर के शंकर नगर स्थित बीटीआई मैदान में सत्रहवें जो है दिव्य कला मेला का जो है शुभारंभ हुआ है। और केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री दोस्तों डॉक्टर वीरेंद्र कुमार छत्तीसगढ़ दौरे पर हैं और इस मेला में जो है वे शामिल हुए। ओके, और इसी में दोस्तों इन्होंने जो है घोषणा किया है कि रायपुर में जो है दिव्यांगजन पार्क का जो है निर्माण किया जाएगा। और रायपुर में दोस्तों इस पार्क के निर्माण के लिए पाँच एकड़ ज़मीन जो है उपलब्ध कराने की जो है घोषणा किया गया है। ओके, ऐड कीजिएगा कि कहाँ जो है इसकी स्थापना की जाएगी। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये देखिए, छत्तीसगढ़ क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना के तहत प्रत्येक विकास खंड में कितने खेल मैदान शुरू किए जाएंगे? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। और इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर देखिए बी सही है, 10। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। यही है, याद रखिए दोस्तों कि राज्य में जो है खेल को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना शुरू किया गया है हाल ही में। और इस योजना के तहत दोस्तों खिलाड़ियों को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो है प्रतियोगिताओं में भागीदारी करने है ना, भागीदारी करने पर दोस्तों 100% जो है यात्रा व्यय तथा जो है खेल उपकरण के लिए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। और इस योजना के तहत दोस्तों प्रत्येक वित्तीय वर्ष में है ना, याद रखना है, 100 खेल मैदान विकसित किए जाएंगे और प्रत्येक विकास खंड में दोस्तों 10 जो है खेल मैदान होंगे। ओके, ऐड कीजिएगा, प्रत्येक विकास खंड में जो है 10 खेल मैदान विकसित किए जाएंगे। ओके, तो ये सब है ना पॉइंट है, ऐड कीजिएगा, न्यूज़पेपर के आधार पर है। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए, हाल ही में छत्तीसगढ़ में कितने नई रेल लाइन परियोजनाओं के अंतिम सर्वे और डीपीआर निर्माण की जो है स्वीकृति मिली है? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। और इसका जो सही आंसर है दोस्तों, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी सही है, 2। ओके, याद रखना है 2। देखते हैं इसके संबंध में। और ये है दोस्तों, याद रखना है कि हाल ही में जो है केंद्र सरकार की तरफ से छत्तीसगढ़ में जो है 2 है ना नई रेल लाइन परियोजनाओं के जो है अंतिम सर्वे और डीपीआर निर्माण के जो है स्वीकृति मिली है। याद रखना है 2 जो है नई रेल लाइन परियोजनाओं को क्या है स्वीकृति मिली है। और इसमें पहली जो है कोरबा, कोरबा से आपका अंबिकापुर तक, और ये है दोस्तों दूसरी जो है गढ़चिरौली से आपका बीजापुर से, याद रखना है गढ़चिरौली बीजापुर से बचेली तक जो है नई रेल लाइन का जो है विस्तार किया जाएगा। ओके, ऐड कीजिएगा। और वही है कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के तहत दोस्तों 16 करोड़ 75 लाख रुपए की लागत से ये आपका कुल जो है 670 किलोमीटर लंबी दो जो है रेल लाइन परियोजनाओं के जो है निर्माण की प्रक्रिया जो है शुरू हो गई है। और ऐड कीजिएगा दोस्तों कि गढ़चिरौली से आपका बीजापुर होते हुए बचेली तक 490 किलोमीटर की जो है नई रेल लाइन का जो है विस्तार होगा। और वहीं दोस्तों कोरबा से आपका अंबिकापुर तक 180 किलोमीटर तक की जो है नई रेल लाइन का जो है विस्तार किया जाएगा। ओके, तो ये सब पॉइंट है, है ना, ध्यान दीजिएगा इसको। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये है, देखिए किसने ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट कोजिअस्को में जो है तिरंगा फहराया है? तो ये भी दोस्तों ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। और इसका भी सही आंसर है दोस्तों, इसका जो आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा, डी सही है, राहुल गुप्ता जी। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। तो ये दोस्तों याद रखना है कि हाल ही में जो है 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के दिन जो है राज्य के माउंटेन मैन राहुल गुप्ता जी ने ऑस्ट्रेलिया की जो है सबसे ऊंची चोटी माउंट कोजिअस्को में याद रखना तिरंगा लहराया है।
ये ऐड कीजिएगा दोस्तों कि इसकी जो ऊंचाई है माउंट कोजियस्को की जो है इसकी ऊंचाई 7310 फीट है। ओके, ऐड कीजिएगा। और इस मिशन में दोस्तों देश भर से जो है 11 पर्वतारोही शामिल थे, जिसमें छत्तीसगढ़ से वे अकेले थे। राहुल गुप्ता जी याद रखना है राज्य के पहले पर्वतारोही हैं, याद रखना है, जिसने जो है अल्पाइन टेक्निक क्लाइंबिंग के जो है साथ विंटर एक्सपेडिशन में एक्सपर्ट है। ओके, ऐड कीजिएगा इसको, है ना। राहुल गुप्ता जी याद रखना सरगुजा जिले से हैं, अंबिकापुर से। ओके, और भी है दोस्तों याद रखना है कि राज्य के जो है अन्य पर्वतारोही, ऐड कीजिएगा सभी का नाम। ओके, चित्रसेन साहू जी दोस्तों ये बालोद जिले से हैं और याशी जैन रायगढ़ से हैं, नैना सिंह धाकड़ बस्तर जिला से हैं, राहुल गुप्ता यही है अंबिकापुर, ठीक है, ऐड कीजिएगा सरगुजा जिला। चमन लाल कोशे पाटन से है दोस्तों और अंकिता गुप्ता जी ये आपका कबीरधाम जिला से है। रोहित झा याद रखिएगा राजनांदगांव से। निक्की बजाज ऐड कीजिएगा दोस्तों कि ये छत्तीसगढ़ की पहली जो है ट्रांसजेंडर पर्वतारोही है। ओके, तो ये सब है, है ना, ध्यान दीजिएगा इसको। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये देखिए इसरो ने S S L V D three rocket launch किया है और उसके माध्यम से पृथ्वी अवलोकन उपग्रह एट ई ओ एस एट का जो है सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। इसका उपयोग किस क्षेत्र में किया जाएगा, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। और इसका जो सही आंसर है correct answer option number A है, पर्यावरण एवं आपदा। ओके, ऐड कीजिएगा। तो वही है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन मतलब इसरो ने आंध्र प्रदेश के दोस्तों श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से S S L V D three rocket launch किया है और उसके माध्यम से दोस्तों पृथ्वी अवलोकन उपग्रह याद रखना है एट है ना, इसका जो है शॉर्ट नेम देख लीजिए ई ओ एस एट का जो है सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। और वही है कि दोस्तों देखिए ई ओ एस है ना जीरो एट ये पृथ्वी की जो है निगरानी करने के साथ साथ पर्यावरण और आपदा को लेकर जानकारी देगा। ओके, ऐड कीजिएगा E O S zero eight. Okay, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, बाकी ये है, इसको भी देख लीजिएगा, है ना, ये भी चर्चा में है। तो भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने खाद्य पदार्थों में दोस्तों माइक्रोप्लास्टिक है ना, माइक्रोप्लास्टिक जो है प्रदूषण की बढ़ती चिंताओं से निपटने के लिए ये जो है एक नवाचारी परियोजना शुरू किया है। और वही है कि इस परियोजना का जो है मुख्य उद्देश्य जो है सूक्ष्म और नैनो प्लास्टिक विश्लेषण के लिए मानक प्रोटोकॉल विकसित करना है। ओके, और इसको भी देख लीजिएगा कि पेंटोंगतार्न शिनावात्रा जो है ये थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। ओके, ऐड कीजिएगा। चलिए ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, किस फिल्म को सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स के अंतर्गत बेस्ट हिंदी फिल्म का जो है पुरस्कार दिया जाएगा? इसका जवाब दोस्तों आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हाँ पढ़ते रहिए। वीडियो से दोस्तों थोड़ा सा भी आपको सीखने को मिलता है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। शुक्रिया।